हरे कृष्ण। भगवद गीता के इस वीडियो में हम शुरू करेंगे तीसरे अध्याय का 31वां श्लोक 3.31। भगवान इस श्लोक में कह रहे हैं, जो व्यक्ति मेरे आदेशों के अनुसार अपना कर्तव्य करते रहते हैं। भगवान ने भगवद गीता में अनेक इंस्ट्रक्शंस दी हैं। देखा जाए तो ये शास्त्र डायरेक्ट भगवान कृष्ण ने अपने मुख से बोला है, लेकिन थोड़ी देर पहले हम पढ़ चुके हैं कि भगवान ने कहा वेद मुझसे ही हैं। तो कुल मिलाकर हम ये समझें कि गुरु के माध्यम से हमें समझना चाहिए, लेकिन जितने भी शास्त्र हैं, जैसे जितने भी वेद हैं, पुराण हैं, और अपना ये भगवद गीता, रामायण है ना, ये जितने श्रीमद् भागवतम जो प्रमुख प्रमुख पुराण हैं, इन सभी शास्त्रों में अनेक अनेक इंस्ट्रक्शन, सजेशंस जो हैं हमें मिलते हैं, जो हमें एक प्रमाणिक गुरु के माध्यम से समझना चाहिए और अपना जीवन उन आदेशों के अनुसार पालन करना चाहिए। जैसे सिंपल सी बात है, गवर्नमेंट ने हर चीज़ के लिए रूल्स बनाए हुए ना, कैसे आप गाड़ी चलाएंगे, कैसे आप बिजनेस करेंगे, कैसे आप जॉब करेंगे, कोई भी चीज़ होती है, कुछ भी होता है तो गवर्नमेंट की रेगुलेशंस रहती हैं। हम सब कोरोना काल से गुजर चुके हैं। कोरोना काल में तो इवन घर से बाहर निकलने तक के रूल्स थे। मुझे भी याद है आज तक कि एक बार कोरोना काल में मैं कहीं जा रहा था, तो उस समय दिल्ली में ये रूल था कि अगर मास्क नहीं लगाए एक सेकंड के लिए भी और वो पकड़ लिया तो 2000 रुपये का फ़ाइन लगेगा। तो किसी का फ़ोन आ गया अचानक और मैंने गलती से उठाया तो 2000 का फ़ाइन लगा, ज़रा सी बात के पीछे। तो दंड तो मिलता है अगर हम गवर्नमेंट के रूल्स को फॉलो ना करें। तो इसी तरह से अगर हम ईश्वर के दिए नियमों का पालन ठीक से नहीं करें तो वो भी एक दंडनीय स्थिति की तरफ पहुंचा सकता है। सो भगवान कह रहे हैं जो व्यक्ति मेरे आदेशों के अनुसार अपना कर्तव्य करते रहते हैं, ठीक है, और ईर्ष्या रहित होकर इस उपदेश का श्रद्धापूर्वक पालन करते हैं। कोई ईर्ष्या नहीं, कोई ये नहीं कि भगवान अपने आप को बड़ा समझते हैं, गुरु अपने आप को बड़ा समझते हैं, हमें ये बोल दिया, उसको ऐसा बोला नहीं, मुझको ऐसा बोल दिया, वो तो देखो ये कर रहा है, मैं फिर ऐसे क्यों करूं, ये सब नहीं चलता है। ईर्ष्या रहित होकर इस उपदेश का श्रद्धापूर्वक पालन करते हैं। पालन भी रो रो के नहीं करना है। जैसे मैंने कहा दूसरों को भी नहीं देखना है कि उसको क्या कहा क्या नहीं कहा, मुझको ऐसा बोल दिया। और ये भी नहीं है कि किसी भी चीज़ को पालन कर रहे हैं तो रो रहे हैं। अब जैसे हम लोग हरे कृष्ण महामंत्र का जप करते हैं, 2 घंटा कम से कम लगता है, 16 माला करनी होती है, तो श्रद्धापूर्वक करनी है, रोना नहीं है यार ये क्या बता दिया गुरुदेव ने, अब बताओ मैं तो इतना बिजी हूँ यार, मैं गलत ही गया, इससे अच्छा तो मैं माला छोड़ ही देता हूँ, ऐसे नहीं चलेगा।
मतलब फिर फ़ायदा ही क्या है, you know. सो ईर्ष्या रहित होकर इस उपदेश का श्रद्धापूर्वक पालन करते हैं, वे सकाम कर्मों के बंधन से मुक्त हो जाते हैं। ऐसा मैं आशा कर सकता हूँ और लोग भी आशा कर सकते हैं कि जो गुरुदेव का आज्ञा पालन कर रहे हैं, और गुरुदेव की आज्ञा का क्या, कुछ लोग कहते हैं अरे गुरु की क्यों माननी है, भगवान की मानो। एक ही तो बात है, गुरु भगवान की आज्ञा तो बताएंगे। वो गुरु ही क्या जो भगवान का उपदेश न दे, जो भगवान के संदेश को आप तक ना पहुंचाए। तो जो भी गुरु हैं वो भगवान का ही संदेश तो दे रहे हैं। तो अगर हम गुरुदेव की आज्ञा मान रहे हैं तो भगवान की ही तो आज्ञा मान रहे हैं, है ना। कृष्ण भावना भावित गुरु अगर है तो वो भगवान के ही तो संदेश आपको दे रहा है। तो बड़ा क्लियर मैसेज है इस श्लोक में। भगवान कह रहे हैं मेरे आदेश के अनुसार काम करो, ईर्ष्या रहित होकर काम करो, श्रद्धापूर्वक पालन करो, सकाम कर्मों के बंधन से मुक्त हो जाओगे। क्योंकि जब तक हम भक्ति में जुड़ते हैं, कई बार उससे पहले हम अनेक पाप और पुण्य कर चुके होते हैं जिनके फल हमें भुगतने होंगे। लेकिन भक्ति एक ऐसी चीज़ है जो पाप और पर कर्म, सॉरी, पाप और पुण्य दोनों कर्मों के फलों को जला देती है और आपको मुक्त कर सकती है, आपको मोक्ष दिलवा सकती है। चलिए बत्तीसवां श्लोक, भगवान कह रहे हैं जो ईर्ष्यावश इन उपदेशों की अपेक्षा करते हैं। बहुत लोग हैं भगवद गीता सुनना ही नहीं चाहते, सुनने के बाद समझना ही नहीं चाहते, समझने के बाद फॉलो नहीं करना चाहते। इसीलिए भगवान कह रहे हैं जो ईर्ष्यावश इन उपदेशों की अपेक्षा करते हैं और इनका पालन नहीं करते, उन्हें समस्त ज्ञान से रहित कोई ज्ञानी नहीं है वो लोग। बेशक वो मैंने कहा ना, अपने आप को पीएचडी समझें, डॉक्टर समझें, इंजीनियर समझें, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आईएएस, जो मर्जी हो आप, उन्हें समस्त ज्ञान से रहित, दिग्भ्रमित तथा सिद्धि के प्रयासों में नष्ट भ्रष्ट समझना चाहिए। आध्यात्मिक दृष्टि से ये सब महामूर्ख हैं। भौतिक दृष्टि से उनका बहुत सम्मान हो सकता है, ये तो बहुत बड़े सिंगर हैं, ये तो बहुत बड़े ये हैं, ये बहुत बड़े वो हैं, वो कुछ नहीं है। आध्यात्मिक दृष्टि से ज़ीरो हैं। जिनको आत्मा का ज्ञान नहीं, जिनको ये नहीं पता कि क्या सतोगुण है, क्या रजोगुण है, क्या तमोगुण है, जो कुछ समझते ही नहीं है। भगवान, आत्मा, परमात्मा, भगवान और देवता में फ़र्क, परमात्मा और भगवान में फ़र्क, बेसिकली फिर क्या ज्ञान है, क्या पढ़ा है तुमने? प्रभुपाद जी कहते थे शरीर, शरीर से रिलेटेड इतनी यूनिवर्सिटीज़ हैं, बायोलॉजी और ये और वो, आत्मा का पता नहीं कुछ भी क्या है, और वही असली चीज़ है। जिस दिन वो आत्मा शरीर से निकल गई तो इस पूरी बॉडी की यूनिवर्सिटीज़ पढ़ते रहो, इसको संभालते रहो, इसको कितना भी, ये यहीं पड़ी रह जाएगी। उसके बाद खुद ही सब लोग तीन घंटे में इसका तिया पाचा कर देंगे। तो फिर मोस्ट इम्पॉर्टेंट तो आत्मा है ना।
मैं ये नहीं कह रहा चौबीस घंटे आत्मा के बारे में पढ़ो और समझो, लेकिन चौबीस घंटे भौतिकता, भौतिक शरीर के पीछे लगे रहना भी तो कोई समझदारी नहीं। इसीलिए भगवान कह रहे हैं जो ये सब समझता नहीं है वो बेवकूफ़ है, समस्त ज्ञान से रहित है, दिग्भ्रमित है, सिद्धि के प्रयासों में नष्ट भ्रष्ट कुछ नहीं है, सब जीरो। 3.33 ज्ञानी पुरुष, ये अब उनकी भी बात फिर भगवान कह ही रहे हैं जो पढ़े लिखे हैं। ज्ञानी पुरुष भी अपनी प्रकृति के अनुसार कार्य करता है, क्योंकि सभी प्राणी तीनों गुणों से प्राप्त अपनी प्रकृति का ही अनुसरण करते हैं। भला दमन से क्या हो सकता है? यानी जो लोग बहुत ज्ञानी हैं उनको जैसी प्रकृति मिली है, इसको पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि प्रकृति के तीन गुण होते हैं, सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण। जो जिस गुण में पैदा हुआ वो करीब करीब वैसे ही बिहेव करता रहता है। उसको लगता है वो प्रकृति को चला रहा है, जबकि प्रकृति उसको चला रही होती है। अब जैसे कुत्ता है वो भौंकता ही है, मछली तैरती है। मनुष्य का नेचर है कि वो आलसी है, मनुष्य का नेचर है वो झूठ बोलेगा, दूसरों को दुख देगा, तो फिर फ़ायदा ही क्या हुआ? आपको लग रहा है आप प्रकृति को कंट्रोल कर रहे हो, लेकिन ये तीनों गुण आपसे काम करवा रहे हैं और आप काम करते ही रहते हो, दमन आप कर ना पाओगे। दूसरे अध्याय के उनसठवें श्लोक में भी हम ये बात चर्चा कर चुके हैं कि अगर कुछ बेटर मिल जाए तो ही हम जो पहले मिला हुआ उसको छोड़ सकते हैं, तो दमन तो होना पाएगा। जो हम काम कर रहे हैं उसमें हम करते ही चले जाएंगे, फंसे हुए हैं फंसते ही चले जाएंगे। उससे बाहर अगर निकलना है तो गुरु का हाथ थामना होगा, शास्त्र का हाथ थामना होगा, साधु को फॉलो करना होगा, भगवान की बात सुननी होगी, हरि नाम जप करना होगा, करना होगा, तभी इसमें हमें सफलता मिल पाएगी, नहीं तो नहीं हो पाएगा काम। अगला श्लोक लेंगे थर्टी फोर्थ। प्रत्येक इंद्रिय तथा उनके विषय से संबंधित राग द्वेष को व्यवस्थित करने के नियम होते हैं। अब यहाँ पर चर्चा ये है कि इंद्रिय, चाहे कोई भी इंद्रिय है, अब खाना पीना है, जीव एक इंद्रिय है, तो खाने पीने के नियम है। आप पहुँचेंगे जब आगे भगवत गीता में सत्रहवें अध्याय में तो बताया जाता है क्या सात्विक भोजन है, क्या राजसी भोजन है। तो इन सब चीज़ों को पढ़ना है, समझना है, फॉलो करना है। खाने को मनाही नहीं है। भगवत गीता पढ़ ली तो अब भूखे रहो मर जाओ, ऐसा <laughs> कहीं नहीं लिखा है। बट देर आर रूल्स, क्या खाना है क्या नहीं खाना है, कितना सोना है कितना नहीं सोना है, क्या सूंघना है क्या नहीं सूंघना है, क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है, क्या करना है क्या नहीं करना है, हर चीज़ के रूल्स हैं। सो इंद्रिय और उनके विषय से संबंधित राग द्वेष को व्यवस्थित करने के नियम होते हैं, रूल्स हैं। हम टाइम एंड अगेन गवर्नमेंट के रूल्स को लेकर कनेक्ट कर कर समझने का प्रयास करते हैं। ऐसे ही कुछ आध्यात्मिक रूल्स भी हैं जो शास्त्रों में लिखे रहते हैं। मनुष्य को ऐसे राग तथा द्वेष के वशीभूत नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये आत्म साक्षात्कार के मार्ग में अवरोधक है। अगर हम उन रूल्स को फॉलो नहीं करेंगे, अब जीभ तो कुछ भी खाने को मांगेगी, तो ऐसे रागी, राग होता है टू मच अटैचमेंट। तो राग द्वेष, द्वेष यहाँ पर ये हो सकती है कि जो रूल बता दिया उससे द्वेष हो गया कि यार क्यों हमें कंट्रोल किया जा रहा है, क्यों हमें जो है सुबेरे उठने के लिए कहा जा रहा है जब हम दस बजे उठना चाहते हैं। तो तो कोई भी नियम जो है उसको अगर हमें तोड़ने से राग हो और पालन करने से द्वेष हो तो ऐसे काम नहीं चलेगा, ऐसे काम नहीं चलेगा। This is not good. ये चीज़ हमें समझने की ज़रूरत है। सो, चलिए इस वीडियो में इतना ही लेते हैं, अगली वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। आपसे हमेशा की तरह प्रार्थना, please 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 भगवद गीता के प्रचार में हमारी संस्था की मदद करें। मोबाइल नंबर वीडियो पर दिया है, उस पर संपर्क करें और हो सके तो ये वीडियो कुछ लोगों को व्हाट्सएप के माध्यम से फॉरवर्ड करें। हरे कृष्णा।